चलिए भाई, बुधवार की सुबह इस कारोबारी हफ्ते का मिड पॉइंट और ये इस महीने का है लास्ट वेडनेसडे। तो आज है निफ्टी बैंक के मंथली कॉन्ट्रैक्ट्स की एक्सपायरी का दिन और साथ ही कल की मंथली बड़ी वाली एक्सपायरी से पहले वाला ऑल इंपॉर्टेंट पेनल्टीमेट सेशन या कह लीजिए डी माइनस वन। तो इस सेशन की अहमियत तो अपने आप आपको समझ में आ गई होगी। और ये सेशन इंपॉर्टेंट इसीलिए भी है कि कल बाजार में कुछ हद तक ऐसा लगा स्टीम लूज आउट होती हुई नजर आई। कह लीजिए बैक टू बैक सेशंस की तेजी के बाद कल कंसोलिडेशन का दिन था, तो उस लिहाज से बुरा नहीं था। जरूरी भी है बाजार अच्छा इंचअप करने के बाद कंसोलिडेट करे। कल एक समय सत्तर पॉइंट ऊपर भी देखा था हमने निफ्टी को, एक समय पचास पॉइंट नीचे भी देखा था और एकदम फ्लैट परसों के क्लोजिंग लेवल्स पर जाकर सेशन की समाप्ति हुई इस बीच। हाँ, नए इंट्राडे अब तक के रिकॉर्ड उच्चतम स्तर जड़े, पहली बार वो छब्बीस हजार का आंकड़ा पास पार करा और जिन लेवल्स पे आके रुका है सेशन वो भी रिकॉर्ड क्लोज है। तो कीर्तिमान तो अपने बनाता चल रहा है। ऐसे में कल का सेशन देखकर सवाल सबके जहन में होगा, क्या बाजार का वो शॉर्ट टर्म टेक्सचर जो है अब भी पॉजिटिव है या नहीं है? क्या नियर टर्म में अभी भी निफ्टी अप ट्रेंड में है नहीं है? इन्हीं सवालों के जवाब टटोलेंगे आगे। गिफ्ट निफ्टी कह रहा है कल की तरह शायद एक सदा हुआ सा एक कंसोलिडेशन के मूड वाला सेशन हो सकता है। गिफ्ट निफ्टी की तरफ से पंद्रह सोलह पॉइंट दबाव या कह लीजिए कल के क्लोजिंग लेवल्स के आसपास सेशन की शुरुआत। नीरज जी बगल में बैठे हैं, इनसे एक ग्लोबल मूड माहौल समझ लेंगे। उसके बाद वीरू से वो इंपॉर्टेंट लेवल जो आज वॉच आउट करने और क्या अप्रोच रहेगा निफ्टी निफ्टी बैंक का, उस पर चर्चा कर ली जाएगी। और फिर हर्षदा बता देंगी आज कौन कौन से स्टॉक्स रखने हैं अपने को अपने रेडार पे। गिफ्ट निफ्टी देख लिया आपने, एकदम फ्लैटिश नोट पे कामकाज। आइए दिखा देता हूं किस तरह से हमारे एशियन पियर्स इस समय सुबह सुबह कामकाज कर रहे हैं। फ्लैट ही हैं, लार्जली फ्लैट हैं, अनचेंज्ड हैं। देखिए बिल्कुल वो भी आज लार्जली कंसोलिडेशन का मन। हैंग सेंग निकल पड़ा है, अच्छा, पर मेरे में अनचेंज, ये रिफ्रेश करिएगा। खैर ठीक है, उनके लिए तो खैर China और पेरिफेरल मार्केट्स के लिए तो दरों में कटौती एक ट्रिगर हो सकता है, लेकिन पता नहीं मेरे में अभी अनचेंज दिखा रहा है, लेकिन सामने वाली स्क्रीन ज़्यादा सही है। ओवरनाइट क्यूज जो है यू एस के बाजारों से ठीक है, वो भी बुरे नहीं है, एक चौथाई से आधा परसेंट मजबूत थे, जाते जाते तेजी, नए रिकॉर्ड्स फिर से चढ़ते हुए वहां के बाजार। और आज सुबह की फ्यूचर्स एकदम पस्त पड़े हैं, तो हायर लेवल्स पे ग्लोबली इक्विटीज कंसोलिडेट कर रही हैं, ऐसा मान लिया जाए। ऐसे में नीरज जी से जाना जाए है क्या मूड।
और हमारे लिए हैंडओवर कैसा है ग्लोब का। Neeraj ji, good morning.
Good morning Ashish. और एक्चुअली कल कल और आज में बहुत कुछ हुआ है,
जैसे
जैसे ये कि लिक्विडिटी का इतना बड़ा सैलाब आने वाला है कि आप सोच नहीं सकते मार्केट में।
हाँ, ऐसे क्यों कह रहे हो आप?
ऐसा इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि चीन ने कल जो कुछ किया ना, हमको उसका एक अंश पता चला है, बाकी
वो कट का आर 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 कट का पचास बेसिस पॉइंट पता चला था सुबह।
हमको अभी मैं बताऊंगा क्या क्या है।
हाँ।
आप ये सोचिए, उससे अंदाज़ा लगाइएगा कि जो China की कंपनियां अमेरिका में लिस्टेड है, जिसको dragon index कहते हैं, कल उसमें नौ परसेंट की रैली हुई है, जो कि दो हज़ार बीस के बाद की सबसे बड़ी रैली है।
हम्म
अलीबाबा या जितने भी स्टॉक्स वहाँ लिस्टेड, सब में ज़बरदस्त रैली, क्योंकि पैसा झोंक दिया। पैसा क्या झोंका उन्होंने, क्या क्या किया पहले ये सुन लो आप, उसको बता देता हूँ। Fifty basis R R R,
हम्म
additional बीस बेसिस पॉइंट का cut seven day R R R, fifty basis cut on existing mortgages and reduction in down payment. Second home आप खरीदने जा रहे हैं तो आपकी मार्जिन मनी पच्चीस से पचास परसेंट कम हो रही है। बाईबैक करने के लिए पाँच सौ बिलियन युआन की फंडिंग दी जा रही है, बैक्ड बाय पी बी ओ सी। और एक और हाफ यानी पचास बेसिस पॉइंट कट यहाँ से दिसंबर के बीच में ट्रिपल आर में। इस तरह के मेजर्स चीन ने लिए और इससे पूरे सिस्टम में, कल हमने एक, एक फिगर बताया था कि वन ट्रिलियन युआन का सिस्टम में पैसा बढ़ेगा, इससे दुगना बढ़ेगा। अब डॉट कनेक्ट करते हैं। आपको याद होगा हमने कम से कम एक डेढ़ महीने पहले आपसे कहा था कि एक चीन की कम्युनिस्ट पार्टी की जो बैठक हुई है कि अगले हाँ पच्चीस तीस पचास सालों तक चीन को कैसे आगे ड्राइव करना है, ये उस बैठक में तय हुए थे कि मैसिव मेजर्स लेने हैं, और उस मेजर्स का एक हिस्सा, केवल छोटा सा हिस्सा ये आपने देखा है।
कुछ निकल के नहीं आया था तब। हाँ हाँ हाँ
इसीलिए अक्रॉस the board metals में कल रैली बनी है और आज भी बनेगी हमें लगता है। गोल्ड रिकॉर्ड हाई पे जा रहा है क्योंकि इतना पैसा सिस्टम में डाला रहा है कि उससे करेंसी वीक होगी तो बढ़ेगा। डॉलर देखो वीक होना शुरू हुआ है, येन मजबूत होना शुरू हुआ है। तो ये जो लिक्विडिटी का फ्लो आया ना, इसमें मार्केट्स में बहुत बड़ी तेज़ी का एक्सपेक्टेशन कर सकते हैं। अब ये बलून बनेगा कब फटेगा पता नहीं मुझे, लेकिन इतनी सिस्टम में पैसा डाला जा रहा है। यूरोपियन कमर्शियल बैंक भी अगले महीने पचास बेसिस पॉइंट कट करने की तैयारी कर रहा है।
हम्म
यू एस में ये डिबेट और इंटेंस हो गई है, बड़े बड़े आर्टिकल लिखे गए हैं कि दो बैठक हैं,
हम्म
सात नवंबर और अट्ठारह दिसंबर की दो बैठक अभी फेड की बाकी हैं, दोनों में मिला के पचहत्तर बेसिस पॉइंट कटौती की तैयारी है, because you have to counter the China. उससे क्या हो रहा है कि पैसा बहुत आ रहा है और मार्केट में, इसीलिए तेज़ी का माहौल रहने की संभावना है। लेकिन ये कई बार ना किसी भी चीज़ की अति आपको कहीं दूसरी तरफ ले जाती है, तो सिस्टम में इतनी लिक्विडिटी झोंक दी जा रही है कि फिर से inflation का बबल पता नहीं क्या क्या बनने शुरू होंगे। तो आज की तारीख में मैं ये कह सकता हूँ कि एक बहुत बड़ा पैसे का सैलाब आ रहा है अब उसको रोकिए। इस बीच ओपेक ने भी अपनी एक भारी रिपोर्ट जारी की है दो हज़ार पचास तक के पाँच पाँच साल दस दस साल, वो कह रहे हैं ऑयल डिमांड और तेज़ी से बढ़ रही, खासतौर पे इंडिया की ओर से। दूसरी ओर जियोपॉलिटिकल टेंशन बना ही हुआ है। सो बहुत कुछ एक साथ आपको इस समय देखने को मिल रहा है। पचहत्तर के बाद क्रूड चला गया है, तो क्रूड में और बड़ी तेज़ी आई क्योंकि चीन में पैसा झोंका गया, डिमांड आएगी तो क्रूड बढ़ेगा।
हम्म
तो अब इसका एनालिसिस आप करिए कि <laughs> कैसे होगा, लेकिन सिस्टम में पैसे बहुत डाल दिए गए, टू मच मनी।
लिक्विडिटी झोंकी जा रही है। ग्लोबली सेंट्रल बैंक्स वैसे भी रेट कट साइकिल की तरफ एग्रेसिवली बढ़ गए। हाँ, तो भैया खूब पैसा आ रहा है, लिक्विडिटी और मोमेंटम ड्राइव करेगी, ये बात सही है। मेटल्स रडार पे रखिएगा। कल साढ़े तीन बजे जहां इंटरनेशनल डॉक्टर कॉपर छोड़ के गए थे, वहां से इस समय भी दो परसेंट ऊपर है। कच्चा तेल कल सुबह अपन चर्चा कर रहे थे चौहत्तर, बड़ा सदा सा दिख रहा है, मूड ठीक होगा। आज वो पचहत्तर पार करके बैठा हुआ है इस समय सुबह। तो अक्रॉस कमोडिटीज, इक्विटीज,
आप गोल्ड देखिए कहाँ बंद हो रहा है,
अरे गोल्ड तो रुक ही नहीं रहा है, वापस ये सत्ताईस सौ के पार जाने की तैयारी कर रहा है।
फ्यूचर्स में सत्ताईस सौ टच मार दिया उसने।
हाँ, तो अक्रॉस एसेट क्लासेस भाई पैसा है तो चैनलाइज होगा हर जगह, और वो होता हुआ दिख रहा है। इक्विटीज से लेकर आपकी स्क्रीन पे बाकी वेरिएबल सब झूमते हुए। ऐसे में चलिए वीरू के पास चला जाए अप्रोच के लिए, क्या करा जाए निफ्टी निफ्टी बैंक में। कल ठीक है वो छब्बीस हजार पार कर गए, लेकिन ये बात हो रखी थी कि ऊपरी स्तरों पर शायद थोड़ा सा उन जोन्स पे कंसोलिडेशन का समय आएगा, आया था। कल वैसे सुबह सात बजे जो चर्चा हुई थी वीरू के साथ, तब ये कहा गया था कि छब्बीस हजार उन्नीस से पच्चीस नौ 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 ये जोन्स पे आप निफ्टी के टारगेट्स रखिएगा, इन जोन्स के आसपास आए तो प्रॉफिट बुक करिएगा। उसी जोन्स पे आपको छब्बीस हजार के ऊपर का शेड नजर आएगा। एग्जैक्टली उसी जोन्स पे आया, हमने मुनाफा बढ़िया तरीके से बांध लिया हायर लेवल्स पे। उसके बाद मार्केट्स पस्त भी पड़ गए। इवन निफ्टी बैंक में fifty four two thirty five की बात हुई थी और देखिए fifty four two forty five कल के इंटरडे हाइज, प्रिसाइसली उन्हीं पॉइंट्स पे हमारी भी दिन के टॉप पे प्रॉफिट टेकिंग हुई बढ़िया तरीके से। वीरू, लेकिन ठीक है, बहुत बढ़िया मूव्स के बाद ब्रेथ कैचअप करना बुरी बात नहीं है, पर क्या सिर्फ ब्रेथ कैचअप कर रहा है, मूड बंद कैसे रहा है? एक्सपायरी वीक खड़ा है, अब तो एक्सपायरी वीक खड़ा है मतलब क्या, एक्सपायरी कल मेन वाली, आज निफ्टी बैंक की मंथली, क्या अप्रोच रखा जाए इन लोग, इन, क्या लेवल्स वॉच आउट करे जाएं और अप्रोच क्या रखा जाए?
आशीष, गुड मॉर्निंग। देखिए, छब्बीस हज़ार पे वो कल कॉल राइटर था, प्लस थोड़ा सा आप ओवरबॉट ट्रेजेक्टरी में थे। और निफ्टी बैंक पे दो दिन से जो हम बात कर रहे हैं, चौवन दो सौ दस डे बिफोर यस्टरडे और कल का था चौवन दो सौ पैंतीस हाई, वहीं पे आके वो चौवन दो सौ पे वो जो कॉल राइटर खड़ा है आपको निकलने नहीं दे रहा है। आशीष, जैसे ही ग्लोबल सेटअप जो भी हो या फिर जिस लिक्विडिटी फ्लो की नीरज जी बात कर रहे थे, बट मेरा सेंस ये है कि निफ्टी या फिर निफ्टी बैंक पे थोड़ा सा अलर्ट हो जाइए। स्ट्रक्चर अभी भी बहुत स्ट्रॉन्ग है, बाय ऑन डिप्स के ही कंटेंडर है दोनों ही इंडस्ट्रीज। कल का एक पॉजिटिव जो हमारे साथ खड़ा है वो है निफ्टी I T, जिसने पिछले पाँच दिन के डाउनसाइड को सिक्योर करके वहां से पुल बैक दिया और twenty day exponential moving average को रीगेन करके बंद हुआ। ये पॉजिटिव है, लेकिन मेरा मानना है कि थोड़ा सा हल्का सा एक स्कोप दीजिए निफ्टी और निफ्टी बैंक को to test its ten day exponential moving average at least. मतलब बाय ऑन डिप्स ही करेंगे हम, बट एक स्कोप है कि ये दोनों इंडस्ट्रीज आने वाले कुछ सेशंस में आपके स्टॉप लॉसेस एक बार लेके जाएं और अपने एवरेजेस को टेस्ट करने जाएं। ये क्वेश्चन मैं पहले ही यहाँ पर रख रहा हूँ। So idea is to buy dips, और अगर हम कॉल राइटर्स के जोन के ऊपर सस्टेन कर जाएं तब कैसे अप्रोच करूंगा मैं सेशन को। देखिए जिस लेवल पे हमने प्रॉफिट बुक किया वो कॉल राइटर्स के जोन थे। अब आइए आप, और मैं ये जो अप्रोच है ना, कोई ऐसा नहीं है कि एफ I S के स्टैट्स को देख के कर रहा हूँ, नो, सिर्फ प्योर टेक्निकली। कल एफ I S की तरफ से सेलिंग थी सत्ताईस सौ करोड़ रुपए की, अड़तीस सौ अड़सठ करोड़ रुपए की डी I S की बाइंग थी। इंडेक्स एफ I Is ने लगभग चौदह सौ बयासी करोड़ का बेचा, नौ हज़ार आठ सौ बयासी कॉन्ट्रैक्ट लॉन्ग, इकतीस हज़ार कॉन्ट्रैक्ट शॉर्ट। स्टॉक फ्यूचर्स में बत्तीस सौ बत्तीस करोड़ रुपए की बाइंग थी। पुट शॉर्ट कल भी थी, अच्छी बात है, लेकिन कॉल शॉर्ट है एक लाख चौरानवे हज़ार कॉन्ट्रैक्ट। अब इस आज के सेशन के लिए और कल के सेशन के लिए ये दो कॉल राइटर्स के जोन बहुत स्ट्रॉन्ग सप्लाई जोन के तौर पे काम करेंगे, क्योंकि एफ I S की भी कल करीब करीब दो लाख कॉल शॉर्ट आई है। उनके लॉन्ग्स कल ट्रिम हुए, वो अप्रॉक्सीमेटली ट्रिम होकर करीब तीन लाख अड़तीस हज़ार कॉन्ट्रैक्ट है। प्लेसमेंट लेके आइए कॉल ऑप्शंस की और पुट ऑप्शंस की। निफ्टी छब्बीस हज़ार, छब्बीस एक, छब्बीस दो, यहाँ पे सबसे स्ट्रॉन्ग कॉल राइटर्स बैठे हैं, परसिस्ट करते हैं। और नीचे पुट राइटिंग भी बहुत दूर रही है, नियरेस्ट स्ट्राइक्स पे ही है, पच्चीस नौ सौ, पच्चीस आठ सौ, पच्चीस सात सौ। और पिरामिड्स में आपको देख के लगेगा कि माइट बी इस जोन में, इस क्लस्टर में जो कॉल राइटर्स है और पुट राइटर्स निफ्टी को रेंज बाउंड रखेंगे। एक बहुत क्लियर ट्रेड शायद ना मिले। ऑप्शन राइटर्स को देखिए आशीष, कैसे इस क्लस्टर को उन्होंने ग्रैब कर रखा है। मेरी अप्रोच क्या रहेगी, देखिए लेके आइए बेस। मैं वकालत करूंगा कि आप बेस का इंतजार कीजिए। It's two five eight two one and seven seven three, ये trajectory plus minus fifteen points मिले तो बाय कीजिएगा। ये आपके इस कंजेशन जोन में ट्रेड के सेटअप को और रिस्क रिवॉर्ड रेशियो को बेटर रखेगा। और एक अलर्ट भी दे रहा हूं, a breach possible, a ten day possible in session और टू। जब जो हम बाय करेंगे उसको हमें अभी भी उस क्लस्टर में निकालना है जो कि हमने अपना पहला क्लस्टर तय किया हुआ है, पच्चीस नौ सौ बानवे और छब्बीस हज़ार उन्नीस, रेजिस्टेंस नंबर वन।
नई तेजी स्ट्रेंथ का स्कोप तब खुलेगा जब आप छब्बीस हज़ार उन्नीस के ऊपर सस्टेन हो जाएंगे। Then you will get a swing towards two six one one nine, one five three और छब्बीस दो सौ तीन जो क्लस्टर्स खुल जाएंगे। ऐसे अप्रोच कीजिए आप निफ्टी को। बेटर है किसी डिप पे दाव खेलें। निफ्टी बैंक कल बाकी सारे बैंक्स रेस्ट ले रहे थे, सिर्फ H D F C bank अगर आप देखें तो कहीं ना कहीं आ, वो मोमेंटम में था, तो वो आपके डाउनसाइड को रिस्ट्रिक्ट कर रहा था, लेकिन चौवन दो सौ का कॉल राइटर बड़े कन्विक्शन के साथ खड़ा हुआ था कल भी। आज आप देखिए आशीष पिरामिड्स को कि चौवन, चौवन दो, चौवन तीन, चौवन चार, चौवन पाँच, ये कॉल राइटर्स ब्लू वाले कितने स्ट्रॉन्ग कन्विक्शन के साथ इस एक्सपायरी डे पे आके प्लेस्ड हो गए हैं। और पुट राइटर्स जहां पे प्लेस्ड है वो है करीब करीब तिरपन पाँच सौ का क्लस्टर। अप्रोच क्या रहेगी, देखिए आइए बेस, दाव खेलना है बेस पे, रिस्क लेना है बेस पे। It's fifty three nine ten and fifty three seven six seven मिले तो बाय करेंगे, और अभी भी उन सभी ट्रेड्स का जिसको हम बेस वन पे पिक करेंगे वो एग्जिट क्लस्टर होगा five four two four one यानी R S one. Nifty bank को अगर किसी शॉर्ट कवरिंग में या फिर शॉर्ट कवरिंग के जोन में जाना है तो उसको टू फोर्टी वन पार करना पड़ेगा। In that case swing towards three seven eight five two one possible है। तो दो फंडा है आशीष आज का, आइदर हमें एक अच्छा डिप मिले टुवर्ड्स बेस वन और एल्स हम कॉल राइटर्स के जोन के ऊपर सस्टेन करें। आशीष।
ओके, ये हो गई निफ्टी निफ्टी बैंक की हमारी अप्रोच। <clears throat> एक थ्योरी थी कि फेड के एग्रेसिव रेट कट के बाद हो सकता है एफ I S के लिक्विडिटी टैप खुल गया हों, वो फ्राइडे के चौदह हज़ार करोड़ रुपए के नंबर के बाद। तो थोड़ा सी वो थ्योरी जो है ना प्रैक्टिकली अब तक तो डगमगा रही है। अब आप कह रहे हैं China से भी फ्लड गेट खुला है, अभी जल्दी है, इतनी जल्दी थ्योरी को अपन क्या कहते हैं उसे, वो नहीं करेंगे, <clears throat> right of नहीं करेंगे, अभी रुकते हैं जरा सा, लेकिन वो थोड़ा सा डगमगा रहा है मामला। पर अभी China के भी फ्लड गेट्स खुले हैं, देखते हैं कैसा आता है एफ I का फ्लो। ब्रेक का समय है, ब्रेक के उस पार हर्षदा, जिनकी आपने अभी अभी आवाज़ सुनी थी, उनसे जानेंगे और भी इंटरेस्टिंग स्टॉक्स इन न्यूज़ कौन कौन से हैं जो आपको आज रडार पे रखने हैं। ओके, ब्रेक के बाद आप सबका स्वागत है। चलिए अब आज के सारे important stocks in news. Harshada, good morning.
Good morning Ashish. तो आज uh, शुरुआत ऑफ कोर्स uh, चमक के साथ ही करेंगे, जो सोना ऑल टाइम हाइस पर ट्रेड करता हुआ दिखाई दे रहा है। Uh, कल ओवरनाइट हमने देखा कॉमेक्स में एक अच्छी खासी तेजी बनती दिखाई दी थी, छब्बीस सौ पैंतालीस डॉलर्स के पार ये निकला। एम सी एक्स पर भी आ, अच्छी खरीदारी देखने को मिली थी। तो ऑल टाइम हाइस पर सोना है, ऐसे में आप सीधा इसका वास्ता रखते हैं ज्वेलरी कंपनियों पर, तो टाइटन, कल्याण ज्वेलर्स, सेंको, थंगमाइल, ये पूरी लंबी लिस्ट है और इसमें आप पी एन गाडगिल भी जोड़ लीजिए जो रिसेंट लिस्टिंग है। ये स्टॉक्स तो रेडार पर रहेंगे ही, लेकिन साथ ही साथ जब भी एक स्पाइक आता है सोने के भाव में तब गोल्ड लोन कंपनियों में भी हरकत आती है और तेजी देखने को मिलती है। उस लिहाज से मणप्पुरम, मुथूट जैसे स्टॉक्स और जो कुछ बैंक है जो गोल्ड लोन में एक्सपोजर रखते हैं, जिसमें फेडरल है, कैथोलिक सीरियन बैंक है, ये सब भी आप आज रेडार पर रखेंगे। इसके आगे एम सी एक्स भी रेडार पर रहेगा। एम सी एक्स ने दरअसल अपनी ट्रांजैक्शन फीस में कुछ बदलाव किया है। एम सी एक्स कह रहा है कि नई ट्रांजैक्शन फीस एक अक्टूबर से लागू होगी। पहले एक रेंज था, अलग अलग स्लैब्स थे, अब यूनिफॉर्मिटी ला रही है एम सी एक्स। तो आ, कंपनी की तरफ से जो अपडेट आया है, आ, एक लाख के टर्नओवर वैल्यू पर दो रुपए दस पैसे ट्रांजैक्शन फीस होगी। ये पहले रेंज एक रुपए पचहत्तर से दो रुपए साठ पैसे के बीच थी। ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट पर अब आपको देनी पड़ेगी इकतालीस रुपए अस्सी पैसे प्रति लाख के टर्नओवर पे, और यहां पर पहले रेंज चालीस से पचास रुपए के बीच थी। दरअसल यहां पर रेगुलेटर के नियम भी आए हैं जहां पर उन्होंने कहा है कि थोड़ा सा इसे आसान कीजिए, एक स्लैब नहीं बल्कि एक फिक्स्ड रेट रखिएगा, और वो फिक्स्ड रेट दरअसल एम सी एक्स ने शेयर किया है। तो ये स्टॉक आप रेडार पर रखेंगे जरूर। इसके आगे आप इजी ट्रिप प्लानर पर एक अपडेट आया था सीएनबीसी टीवी अठारह के हवाले से कल शाम को कि कंपनी के जो फाउंडर है या प्रमोटर है निशांत पिट्टी, वो अपना आठ पॉइंट पाँच परसेंट हिस्सा ऑफलोड करते हुए दिखाई दे सकते हैं। आज एक ब्लॉक डील होने की संभावना है। छह सौ बाईस करोड़ में सौदा होता हुआ दिखाई देगा। इकतालीस रुपए पचास पैसे प्रति शेयर पर यह सौदा हो सकता है, ध्यान रखिएगा। निशांत पिट्टी के पास क्यू वन के एंड तक यानी कि थर्टीएथ जून के एंड तक अट्ठाईस पॉइंट एक तीन परसेंट स्टेक था, उसमें से आठ पॉइंट पाँच परसेंट स्टेक वो ऑफलोड कर रहे हैं। के ई सी इंटरनेशनल की तरफ से भी एक अपडेट आया, क्यू I P launch हुआ, फ्लोर प्राइस नौ सौ छिहत्तर रुपीस प्रति शेयर तय की गई है। आ, दो कंपनी, दो सेक्टर्स इनफैक्ट रेडार पर रखेंगे। एक तो ऑटो कंपनियां, खासतौर से पैसेंजर व्हीकल में आ, सबसे बड़ा प्लेयर तो ऑफ कोर्स मारुति ही है, और मारुति को लगातार ह्युंडई टक्कर दे रहा है और ह्युंडई का ही I P O दरअसल जल्द लॉन्च होता हुआ दिखाई देगा। सेबी की तरफ से अप्रूवल मिल चुका है। आ, यहाँ पर आ, ये पूरी तरह से एक ऑफर फॉर सेल होने वाला है, तो देखना होगा। यहाँ पर मारुति, हीरो मोटोकॉर्प का कोई वास्ता नहीं है इसे, मारुति सबसे इंपॉर्टेंट है और उसके बाद आप शायद एम एन एम और टाटा मोटर्स रख सकते हैं। आ, लेकिन अब तक का सबसे बड़ा इशू ये रह सकता है। अस्सी टू बीस बिलियन डॉलर के बीच की वैल्यूएशन है, आ, ये उभर कर आ रहा है, तो वो स्टॉक आप रेडार पर, ऑटो कंपनियां रेडार पर रखेंगे। और जोमैटो का कॉम्पिटिटर स्विगी भी दरअसल अप्रूवल ले चुका है अपने I P O के लिए। ये करीब एक पॉइंट दो पाँच बिलियन डॉलर का I P O रहेगा।
स्विगी की वैल्यूएशन नियरली पंद्रह बिलियन डॉलर के बीच आकी जा रही है। यहाँ पर फ्रेश इशू होगा और साथ ही साथ एक ओ एफ एस भी आएगा। वो डिटेल्स आगे बात करेंगे, लेकिन सीधा कंपटीशन जोमैटो को मिलता हुआ दिखाई देगा लिस्टेड स्पेस में। मझगांव डॉक के लिए भी एक अपडेट आया है। कंपनी ने अपनी प्रोडक्शन शुरू कर दी है डेनमार्क की नावी मर्चेंट्स के लिए। यहाँ पर छः से सात चार ऑप्शनल एडिशनल वेसल्स बनाने हैं इनको, उसके लिए दरअसल प्रक्रिया शुरू हो चुकी है।
रखिए स्टॉक्स रडार पे। क्विकली छोटा सा ब्रेक, ब्रेक के उस बाद जब लौटेंगे आज का इवेंट्स कैलेंडर और कमोडिटी स्ट्रैटेजी। चलिए भाई, ब्रेक के बाद आप सबका स्वागत है। क्विकली आज का इवेंट्स कैलेंडर पहले वेडनेसडे निफ्टी बैंक की मंथली एक्सपायरी, एक्स डिविडेंड्स में दो इंटरेस्टिंग मेंशन करता हूं। बजाज होल्डिंग्स पैंसठ रुपए और महाराष्ट्र स्कूटर्स का एक सौ दस रुपए का एडजस्टमेंट आज प्ले आउट होगा। डेटा यूएस का जो है उसमें building permits, new home sales और क्रूड ऑयल इन्वेंटरीज वगैरह आ जानी है शाम को। फेड के गवर्नर कुगलर साहब, कुगलर की आज एक स्पीच है। कुगलर साहब हैं कि मैडम है, इसलिए मैं चुप हो गया।
यार
इकोनॉमिक आउटलुक पे वैसे इंपॉर्टेंट कल है फेड चेयर की स्पीच पॉवेल साहब की लगी हुई है। ओ ई सी डी यानी कि Organisation for Economic Cooperation and Development आज वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक पे और जी ट्वेंटी कंट्रीज के आउटलुक पे अपनी रिपोर्ट साझा करेगा। Jammu Kashmir election second phase आज अंडरवे होंगे, अब तो सुबह सात बजे शुरू हो जाता है। जी एस टी की जो ग्रुप ऑफ मिनिस्टर्स की बैठक गोवा में चल रही है, आज उसका डे टू है। पता नहीं एजेंडा क्या है, बहुत सारी चीजें अलग अलग रिपोर्ट्स हैं। कोई कहता है लाइफ हेल्थ इंश्योरेंस प्रीमियम पे फोकस होगा, कोई कह रहा है वो बेवरेज इंडस्ट्री ने भी कुछ डिमांड कर रखी है उस पर फोकस होगा। सब ने अपने अपने अलग अलग, कल वो रियल एस्टेट की अटकलें थी, कुछ निकल के नहीं आया था, लेकिन ठीक है ग्रुप ऑफ मिनिस्टर्स जो डिसाइड करेगा वो जी एस टी काउंसिल के पास जाएगा, इसीलिए इंपॉर्टेंट है। आज वर्ल्ड लंग्स डे है। आप
डीप ब्रीदिंग
हाँ करते भी नहीं दिन में एक बार भी ढंग से। वर्ल्ड फार्मासिस्ट डे है भाई, उनका जो रोल कम्युनिटीज की हेल्थ बेटर करने के लिए। और पुणे वालों, बहेती साहब, सतपुते साहब, मुझे पता है सब देख रहे हैं सुबह सुबह। सचिन, आज I am D ने रेड अलर्ट इशू करा है पुणे के लिए। वैसे मुंबई में भी ताबड़तोड़ बारिश वापस लौट आई है।
मुंबई में भी हो रही है।
खैर क्विकली आज की कमोडिटी स्ट्रैटेजीज मैंने तब और आपकी सेकंड प्लेट पहले ही दिखा दी थी। केडिया कमोडिटीज के अजय केडिया साहब ने मदद करी है। केडिया साहब कह रहे हैं सोने के अक्टूबर वायदा में खरीदारी करिए भाई साहब, सेवेंटी फाइव थ्री फिफ्टी के टारगेट्स हैं, सेवेंटी फोर फाइव हंड्रेड का लगाइएगा स्टॉप लॉस। और सोना ही क्यों, प्रेशर मेटल्स दोनों रडार पर रखिए। चांदी के दिसंबर वायदा में भी खरीदारी कर सकते हैं आप, नाइंटी वन टू हंड्रेड के स्टॉप के साथ। चांदी लाख की तरफ बढ़ रही है भाई साहब। यह है कहानी। अगली स्ट्रैटेजी उनकी वजह से गोल्ड में भी खरीदारी करने की थी, तो वो प्रेशियस मेटल्स और क्रूड सब में खरीदारी करने का कॉल दे रहे हैं। खैर ब्रेक का समय हो गया है, छोड़े जा रहा हूं गिफ्ट निफ्टी के आज एकदम फ्लैटिश से बीस बाईस पच्चीस पॉइंट दबाव के साथ शुरुआत होने के इंडिकेशंस के साथ। मॉर्निंग कॉल में इतना ही। ब्रेक ब्रेक के उस पार आज का सीधा सौदा। नमस्कार।